बाईयों बेनों जो आज यहाँ ठंड में सर्दी में सत्यग रहा के लिए आए आप सब का मैं दिल से धन्यवाद करता हूं और सिर्फ मैं नहीं देश आपको धन्यवाद करता है जो लोग आज इस सत्यग रहा को टेलिविजन पे देख रहे हैं उनका मैं भी यहाँ स्वागत करता हूं देश एक अवाद होती है और आज जो हमने प्रियांबल पढ़ा संविधान पढ़ा वो हिंदुस्तान की जन्ता की आवाज थी उस आवाज ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी और उस आवाज ने अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगाया प्यार से शांती से मगर बिना पीछे हटे उसी आवाज ने हिंदुस्तान की अर्द्विबस्ता को खड़ा किया करोनों युवाओं को रोजगार दिया भाकरनंगल बनाया रेलवे लाइने लगाई एरपॉर्ट बनाए उस आवाज के बिना हिंदुस्तान नहीं रहेगा हमारे दुश्मनों ने पूरी कोशिश की नाम ने लेना चाता हूँ मगर देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की कि इस आवाज को दबाया जाए देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की कि इस देश की उन्नती को नश्ट किया जाए तोड़ा जाए देश के दुश्मनों ने पूरी कोशिश की कि इस देश की शक्ति हमारी अर्ध व्यवस्ता को नश्ट किया जाए और हिंदुस्तान की आवाज ने लड़ाई लड़ी और दुश्मनों को रोका अजीब सा दिन है जो काम देश के दुश्मन नहीं कर पाए वो काम आज नरेंद्र मोदी पूरे दम लगा के कोशिश करने की पूरे दम लगा कर कोशिश कर रहे है कि हमारी उन्नती नश्ट हो जाए हमारी उन्नती नश्ट हो जाए और देश की आवाज शान्त हो जाए चुप हो जाए नरेंद्र मोदी जी जब आप जुडिसिरी पर जवाव डालते हैं तो आप देश की आवाज को चोट पहुचाते हैं जब आप स्टूडन्स पर लाठी चलवाते हैं गोली चलवाते हैं तो आप देश की आवाज को शांत करने की कोशिश करते हो। जब आप हमारे जर्नलिस गहां जो खड़े हैं, जब आप इनको दबाते हो, इनको दबा पे दबाते हो, तो आप देश की आवाज को शांत करने की कोशिश कर रहे हो। जब आप हिंदुस्तान के करोणों युवाओं से रोजगार चीनते हो, नोट बंदी करते हो, हिंदुस्तान के उद्योग पतियों को, छोटों दुकंदारों को दबाते हो, आप देश की आवाज को दबाने की कुछ करते हो नरेंद्र मोधी जी, आप कॉंग्रेस पार्टी से नहीं लड़ रहे हो, गलत फैमी में मत रहो, ये कॉंग्रेस पार्टी नहीं है, ये देश की आवाज है, और देश की आवाज के खिलाफ आप खड़े हो और मैं आपको बताना चाहता हूँ, और आपके मित्र हमित शाह को बताना चाहता हूँ, कि ये आवाज कॉंग्रेस की नहीं है, ये आवाज भारत माता की आवाज है और आप ये बात मत भूलो अगर आप इस भारत माता की आवाज के सामने खड़ो रहोगे अगर आप इस भारत माता की आवाज को स्टूडन्स को प्रेस वालों को जुडिशरी को दबाने की कोशिश करोगे तो भारत माता आपको जबर्दस जवाब देने जवारी है और जहां तक जहां तक कपड़ों की बात है जहां तक कपड़ों की बात है नरेंद्र मोदी जी पूरा देश आपको अपने कपड़ों से पहचानता है दो करोड रुपए का सूट हिंदुस्तान की जनता ने नहीं पहना था आपने पहना था ये देश एक है आप देश को जवाब दीजिए आप देश के करोड़ों स्ट्यूडन्स को जवाब दीजिए आपने हिंदुस्तान की शक्ति को अर्थ व्यवस्ता को रोजगार को क्या किया क्यों नच्स किया आप देश को बताईए कि जहां हमारी 9% ग्रोथ रेट होती थी आज 4% ग्रोथ रेट हो कर दिये आपने आप हिंदुस्तान के स्टुडन्स को युवाओं को बताईए कि आज उनको रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है आप रोजगार नहीं दे पाए आप अर्थ व्यवस्ता को चला नहीं पाए इसलिए आप नफरत के पीछे छुप रहे हो इसलिए आप देश को बाटने की कोशिश कर रहे हो नरेंद्र मोदी जी बाहर आईए और हिंदुस्तान के युवाओं को बताईए उनको रोजगार क्यों नहीं दे पा रहे हैं आप बाहर आईए हिंदुस्तान के छोटे दुकानदारों को बताईए उद्योग पतियों को बताईए युवाओं को बताईए आपने हिंदुस्तान के अर्दवस्ता के साथ क्या किया आप कुछ नहीं कह पाएंगे आप सिर्व एक काम कर सकते हो आपको सालों से आपके संगाटन ने सिखाया है और मैं यहां से कह सकता हूँ कि इस काम को करने में आप कोई बहतर नहीं है हिंदुस्तान को कैसे बाटा जाए हिंदुस्तान में नफरत कैसे फैलाए जाए हिंदुस्तान को कैसे तोड़ा जाए यह आपको सालों के लिए सिखाया गया और आप इसमें नमबर वन है और आज ये पूरा देश इस बात को समझ रहा है आज ये देश इस बात को समझ रहा है आज इस देश इस देश के college students, university students सारे के सारे समझ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी को सिरफ नफरत फैलानी आती है और कुछ नहीं आता है मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस देश की जनता ये भारत माता की आवाज आपको इस देश पर आकरमन नहीं करने देगी आपको इस देश को बातने नहीं देगी ये constitution हर धर्ण के व्यक्ति ने बनाया था अंबेटकर जी ने बनाया हिंदू, मुसल्मान, सिक्ष, इसाई सबकी अवाज इस constitution में है और आप इस constitution पर आकरमन नहीं कर सकते हो पुरा हिंदुस्तान आपको रोकेगा आप सबका मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ मैं जरनलिस्त मित्र हैं यहां पे आपका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ क्योंकि आप सच्चाई जानते हो और आप नरेंद्र मोधी के खिलाफ लड़ोगे मैं समझता हूँ कि आप चुप नहीं रहोगे और हम सब चुप नहीं रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार